T eight hundred ultra smart watch games download कैसे करें। दोस्तों आप लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं, मेरे हाथ में है T eight hundred ultra smart watch, जिसके अंदर हम आज कस्टम गेम्स को डाउनलोड करने वाले हैं, लाइक हिल क्लाइंब रेसिंग या फिर फाइटिंग गेम्स, एनी गेम्स। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आजकल के टाइम में ये अल्ट्रा वॉच काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रही है, like T eight hundred, T nine hundred and Fire Boltt, ये सभी वॉच जो है काफ़ी चीप प्राइस में मिल जाती हैं एज ए अमेजोन या फिर फ्लिपकार्ट। तो that's why काफ़ी लोग जो है इन वॉचेस को बाय करते हैं। एंड इस वाकई में ये जो वॉचेस हैं बाय the way duplicate हैं, बट फिर भी आईफोन की डुप्लीकेट है ये वॉच, ठीक है। तो क्या होता है ना, ये इसमें काफ़ी सारी फीचर्स ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेबल हैं। जैसे कि मैं पहली बार जिसको वॉच को मैंने बाय किया हुआ है एंड इवन कंटिन्यूसली मैंने तीन वॉचेस को बाय किया, तो सभी को मैंने यूज़ किया, T eight hundred, T nine hundred and Fire Boltt को भी मैंने यूज़ किया। तो सभी में जो है मुझे क्या कुछ डिफरेंस नजर आया एंड इसमें जो है मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में आप सभी जानोगे कि कैसे आप सभी इस अल्ट्रा वॉच के अंदर जो है T eight hundred ultra smart watch के अंदर गेम्स को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नहीं। तो ऑलराइट, तो मैंने इसको जो है अनबॉक्स किया हुआ है। इसके अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग मिल जाती है, साथ के साथ आपको इस तरीके से टैप्स भी मिल जाते हैं। और ये वायरलेस चार्जिंग वाकई में बड़ी कमाल की है, जैसे कि एंड ये इस तरीके से लुक आती है इसकी, प्रीमियम काफ़ी है। एंड इस तरीके से इसकी जो है स्टिकर्स हटा देते हैं। एंड यहाँ पे आपको टोटल थ्री बटन्स मिलते हैं, तो आप सभी इसको जो है इस तरीके से अनलॉक कर लो, ठीक है। चलो फटाफट इसको सेटअप कर लेता हूँ मैं, फिर मैं गेम्स को डाउनलोड करना सिखाता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आपको स्टेप्स मिल जाते हैं। बाय the way अगर आपको स्टेप्स पसंद नहीं आते तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, लाइक बाय कर सकते हैं अमेजोन पे, और इनको इस तरीके से पुट कर लाना होता है, ठीक है। तो अभी जो है ये तीनों वॉचेस की जो है मैंने ट्राई किए हुए हैं, तो ये जो है ठीक ठाक है। आप देखो यहाँ पे इस तरीके से इसका जो है वायरलेस चार्जर मिल जाता है, इसको हम वायरलेस चार्ज बाद में करेंगे। और जब ये नई वॉच आती है ना दोस्तों, इसके अंदर चार्जिंग थोड़ी कम होती है, तो आप कोशिश करो कि एक बार इसको चार्जिंग पे लगा दिया करो फुल, तब इसको यूज़ करना शुरू करो, क्योंकि यार जब खाली होती है ना, इसके अंदर बैटरी नहीं होती तो सही से काम नहीं करती है। तो अभी जो इस तरीके से इसका इंटरफेस मिल जाता है आपको, काफ़ी कुछ सही है। तो वहीं अगर बात करें, अगर लेफ्ट राइट करते हैं तो यहाँ पे आपको टॉर्च तो फिलहाल नहीं जलती है। और इस तरीके से जाते हैं, वॉचेस आ जाती हैं, यहाँ पे जाते हैं। और अभी ना मैं आपको स्टाइल बताऊंगा इसके अंदर कैसे आप एप्लीकेशन, ये देखो जैसे कि मेरे ना वॉच के अंदर ये देखो इस तरीके से मैं जो राइट साइड एक गोल बटन है रोल, उसको अगर मैं इस तरीके से रन करता हूँ तो ये जो है एप्लीकेशन इस तरीके से एनिमेशन के साथ दिखाई देती हैं, काफ़ी कूल लगती हैं। तो यदि तुम्हें इस तरीके की सेटिंग करनी है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तुम जाओ अपनी इस वॉच की सेटिंग्स के अंदर, इसको मैं साइड कर देता हूँ। एंड इसके अंदर जाने के बाद तुम्हें जो है इस तरीके से ये ना डबल टैप करना होता है, तुम्हें जो साइड बटन है इसको डबल टैप करो ये इस तरीके से, ठीक है। तो देख सकते हैं जैसे कि अभी ये वाला आ रहा है स्टाइल, ठीक है। तो इसको जब डबल टैप करोगे ना तो ये स्टाइल चेंज हो जाएगा। तो मैं दिखा देता हूँ कैसे इसके अंदर आपको ब्राइटनेस वगैरह मिल जाता है। अगर तुम ब्राइटनेस को बढ़ा देते हो तो तुम्हारा जो है यहाँ पे ब्राइटनेस काफ़ी हाई हो जाता है। और इस तरीके से स्टाइल तो अभी आप सभी चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट आपको स्टाइल्स भी मिल जाएंगे। तो फिलहाल जो है मैं आपको स्टाइल दिखा देता हूँ क्या चीज़ मैं करता रहा हूँ। तो इस तरीके से जैसे कि यहाँ पे टाइम्स वगैरह मिल जाता है, अगर आप टाइम सेट करना चाहते हैं टाइम सेट कर लें। बाय the way अगर आप इस वॉच को ना अपने फ़ोन के साथ तो कनेक्ट करेंगे ही, हाई वॉच प्रो करके एक एप्लीकेशन आती है इनकी ऑफिशियली खुद की, तो आप वो वाली एप्लीकेशन में जब अपनी वॉच और फ़ोन को एक साथ कनेक्ट करेंगे तो जैसे ही आप सभी इस घड़ी और अपने फ़ोन को एक साथ कनेक्ट कर देंगे तो जो टाइम होगा वही यहाँ पे सेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली जो फ़ोन में है सही, ठीक है। तो अभी जो यहाँ पे आपको एक ऐप स्टोर मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको डबल टैप करना है साइड में, ठीक है। जो मैंने रोल वाली गोल वाली बटन है इसको दो बारी डबल टैप करो, ये देखो स्टाइल बदल जाएगा। अभी मैं और आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये वाला स्टाइल हो गया, ठीक है। डबल टैप करोगे तो इस तरीके से स्टाइल्स चेंज होते जाएंगे। एंड एक और बार मैं डबल टैप कर देता हूँ, फिर आपको दूसरे वाला स्टाइल दिखाऊंगा जिसमें जो है ये एप्लीकेशन कुछ अलग ही तरीके से ओपन होती हैं। तो ये काफ़ी सही है, काफ़ी लोगों को पता ही नहीं होता है कि भाई ये जो है कैसे स्टाइल वाइज आती है। जैसे कि मैं अभी दिखाता हूँ, इस तरीके से डबल टैप करो, ये देखो यहाँ पे जो एप्लीकेशंस का आइकन है वो सारा ही रोटेट हो जाता है, सारा ही यहाँ पे इस तरीके से सर्कल वाइज चलना शुरू कर देता है। और डबल टैप करोगे दो बार तो यहाँ पे देखो ये वाला स्टाइल आ गया। ये भी बहुत ही अच्छा लगता है अगर तुम्हारे पास जो है ये वॉच है तो इसके अंदर तुम खेलते ही रहोगे, ठीक है। अब बारी आती है कि भाई इसके अंदर गेम्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे मैं आपको एक क्लियर चीज़ बता देता हूँ गेम्स कैसे डाउनलोड की जा सकती हैं इस वॉच के अंदर। देखो ये जो वॉचेस हैं, लाइक अगर हम बात करें टी एट हंड्रेड या फिर टी नाइन हंड्रेड अल्ट्रा और एक फायरबोल्ट भी है, इनकी अगर प्राइस रेंज की बात करें तो आपको ये सात सौ से लेकर आठ सौ से लेकर हज़ार या फिर कह लें कि I think Fire-Boltt जो स्मार्ट वॉच है मेरे को पंद्रह सौ की पड़ी थी या फिर तेरह सौ निन्यानवे, हाँ चौदह सौ की पड़ी थी। तो ये जो वॉचेस हैं फायरबोल्ट को हटा देते हैं, तो ये दोनों ही वॉचेस के अंदर जो है आपको काफ़ी प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं, लुक भी एंड जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी ओरिजिनल की तरह लगता है एप्पल वॉच की तरह। बट मैं आपको बताऊं ये जो है कॉपी है, डुप्लीकेट है एप्पल वॉच की। तो गाइस अभी ना मैं तुम्हें कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ, स्क्रीन पर देखो एक S eight ultra smart watch आती है, एक यहाँ पे कुछ और वॉचेस हैं जिनकी प्राइस दस हज़ार फिर छः हज़ार फिर चार हज़ार। उन वॉचेस के अंदर सिम कार्ड डल जाता है, that's why वो गेम्स के अंदर जो है उन वॉचेस के अंदर तुम गेम डाउनलोड कर सकते हो। ये जो सात सौ आठ सौ वाली वॉचेस हैं ये कंपेटेबल नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि ये एप्पल वॉच की कॉपी है, that's why इसके अंदर सारे फीचर्स मिल जाएंगे, बट ये ऐप स्टोर पता नहीं क्यों कंपनी वालों ने दिया है, बट ये सुविधा नहीं है। तो यदि तुम्हारा बजट है उन वॉच की तरफ जाओ, अदरवाइज यार इतने प्राइस में तुम इसमें ही इस्तेमाल कर सकते हो।